Hello students, welcome to Magnet Brains. This is Anamika Singh. कैसे हैं आप सभी? सो मैं आशा करती हूँ कि भाई आप सभी होंगे बहुत अच्छे, बिल्कुल मस्त। और मैं लेकर आई हूँ आज आप सभी के लिए एक बहुत ही प्यारी वीडियो जहां पर आज हम डिस्कस करेंगे MIQs यानी कि most important questions. जी हाँ, बिल्कुल सही सुना है आपने, हमारा motion चैप्टर चल रहा है फिजिक्स का, चैप्टर का नाम हिंदी में जिसे हम गति कहते हैं, इसी के ही आज मैं most important questions discuss करने जा रही हूँ। सो जल्दी से आ जाएं, जुड़ जाएं इस प्यारी सी वीडियो के साथ और फटाफट से लाइक शेयर कर दें। बाकी इस सेशन को स्टार्ट करने के पहले मैं आप सभी को कुछ इन्फॉर्मेशन, कुछ जानकारी देना चाहती हूँ हमारे चैनल के बारे में। सो बेटा बहुत ध्यान से सुनिएगा, क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक में यदि आप किसी भी क्लास में हैं, so Magnet Brains Hindi medium channel पर आप अपने सब्जेक्ट की क्लासेस अटेंड कर सकते हैं। किसी भी क्लास को देखने के लिए आपको कोई कोर्स बिल्कुल भी परचेस नहीं करना है और ना ही किसी प्रकार का कोई पेमेंट करना है, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। इसी के साथ मैं आपको बताना चाहती हूँ कि भैया हम ना पांच State Board कवर करते हैं, जैसे UP board, Bihar board, MP board, Rajasthan board, Delhi board and very important हमारे चैनल पर जितनी भी क्लासेस होती हैं वो सब बेटा बिल्कुल अरेंज्ड फॉर्मेट में होती है, जहां बेसिक से लेकर एडवांस लेवल हम आपका कवर कराते हैं और यस आपके सारे डाउट्स करते हैं सॉल्व। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ कि मैम आप जितना भी हमें पढ़ाने वाले हैं उसके नोट्स हमें कहाँ से मिलेंगे, सो ध्यान से सुनिएगा। जितना भी मैं आपको पढ़ाती हूँ उसके नोट्स की जो लिंक है वो आपको नीचे मिलेगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, सो वहाँ से आप ई नोट्स और ई बुक डाउनलोड कर सकते हैं। सो चलिए आगे बढ़ते हैं, स्टार्ट करते हैं आज की कहानी, जहां most important questions देखेंगे। और फिजिक्स का आपका ये पहला ऐसा वीडियो है जहां पर आप अति लघुत्तरीय, लघुत्तरीय, दीर्घ उत्तरीय पढ़ने वाले हैं। हालांकि आपने केमिस्ट्री में पढ़ा ही है और आपने जाना है कि अति लघुत्तरीय में कैसे लिखना होता है, लघुत्तरीय में कैसे लिखना होता है, दीर्घ उत्तरीय में कैसे लिखना होता है। बट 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 आज के इस प्यारे से वीडियो में, आज के इस प्यारे से सेशन में मैं आपको बताऊंगी फिजिक्स में हमें कैसे इन तीनों सेक्शंस में आ, कितने शब्दों में लिखना होगा इसके बारे में। ओके, सो फर्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने। क्वेश्चन को बेटा बहुत ध्यान से पढ़ना है, अति लघुत्तरीय प्रश्न है, बहुत ज्यादा नहीं लिखना है इसमें, हमें एक लाइन ज्यादा से ज्यादा दो लाइन और दो लाइन से ज्यादा हमें आंसर इसमें देना ही नहीं है। बहुत आपको ऐसा लग रहा है कि यार कुछ वर्ड ऐसा है जो फंस गया है तो ज्यादा से ज्यादा ढाई लाइन तक आप खींच सकते हो। ऐसा हमें नहीं करना है कि पूछा है अति लघुत्तरीय, हमें उसका आंसर बहुत अच्छे से पता है तो हम पूरे एक पेज का भरकर आ गए, हमने सोचा हमें ज्यादा नंबर मिलेंगे, बेटा कभी भी नहीं मिलने वाले हैं, जितना पूछा है उतना ही आंसर देना है। सो क्वेश्चन कुछ ये कह रहा है कि एक आ, क्या एक समान वृत्तीय गति में किसी वस्तु का वेग हमेशा परिवर्तित तो होता रहता है? क्या बोल रहे हैं, क्या एक समान वृत्तीय गति में, किसमें भैया, एक समान वृत्तीय गति में किसी वस्तु का वेग यानी उसकी जो वेलोसिटी है, है ना, यानी कि बेटा उसकी जो वेलोसिटी है वो हमेशा परिवर्तित होती रहती है, चेंज होती रहती है। तो बेटा बहुत ध्यान से सुनिएगा, यस यानी कि हाँ। जब भी बात आती है एक समान वृत्तीय गति की, सो वृत्तीय गति एक समान अगर है तो ध्यान रखना कि वेलोसिटी हमेशा कैसी होगी, चेंज होगी, परिवर्तित होगी। एक समान वृत्तीय गति में वेलोसिटी में चेंज होता ही है, वेलोसिटी में परिवर्तन होता ही है, तभी वो एक समान वृत्तीय गति में जाएगी। अच्छा, तो हमने जान लिया कि भैया ऐसा तो होता है। अब इसी के साथ वेलोसिटी क्या होती है, तो साइड में मैं आपको ये भी समझा देती हूँ। आपने ये तो जान ही लिया है कि हाँ भाई, अगर वस्तु का वेग हम यहाँ पर बात करें तो वो हमेशा क्या होता रहेगा, चेंज होता रहेगा, तभी वो अपने वृत्तीय पथ में हमको दिखाई देगा। अब बात आती है कि मैम ये वेग क्या होता है, वेलोसिटी क्या होती है। सब बेटा ध्यान से सुनिएगा। अगर हम क्या करते हैं, विस्थापन को समय से भाग दे देते हैं, किसको किससे, विस्थापन को समय से भाग दे देते हैं, तो वहां से हम क्या फाइंड कर सकते हैं, वहां से हम क्या निकाल सकते हैं, सो हम वेलोसिटी यानी वेग निकाल सकते हैं, जिसकी SI unit metre per second होती है। दैट्स इट, यही मुझे आपको बताना था। सो अति लघुत्तरीय प्रश्न का हमारा पहला प्यारा सा क्वेश्चन, क्या एक समान वृत्तीय गति में किसी वस्तु का वेग हमेशा चेंज होता है, परिवर्तित होता है? सो यस, बिल्कुल होता है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं बेटा। अब हम ये रहा सेकंड क्वेश्चन आप सभी के सामने। क्वेश्चन को बेटा थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि अगर क्वेश्चन ध्यान से नहीं सुनोगे तो क्वेश्चन गलत कर दोगे। सो राम और श्याम की गति के लिए दूरी समय ग्राफ यहाँ पर हमें दिया है, बिल्कुल दूरी समय ग्राफ हमें यहाँ पर दिया है प्रश्न में। तो हमारी एक समस्या, मतलब एक चीज तो हमारी अच्छी है यहाँ पर कि हमें खुद से ड्रॉ नहीं करना है, सिंपली हमें यहाँ पे ग्राफ दिया, उसी के बेस पर हम इसका आंसर देंगे। सो, हमने देखा भैया दूरी यहाँ पर दी है, दैट मीन्स यहाँ पर क्या है भाई, डिस्टेंस है। क्या बोला है, दूरी यानी कि डिस्टेंस है, और टाइम यानी कि हमें क्या दिया है यहाँ पर, समय भी मिल गया। क्या बात है। सो, मैंने आपको क्या बताया कि आपके पास दूरी यहाँ पर है, टाइम यहाँ पर है, और क्या बोल रहे हैं, और ये किसका दूरी समय ग्राफ है, राम और श्याम का। दोनों में से किसका त्वरण ज्यादा है, बेसिकली ये आपको बताना है। हमसे क्या बोल रहे हैं कि दोनों में से किसका त्वरण ज्यादा है ये हमें बता दीजिए। तो ध्यान से सुनिएगा, बहुत ध्यान से सुनिएगा। राम और श्याम दोनों ही नियत वेग से गतिमान है, बिल्कुल सही कहा है, अतः दोनों का त्वरण शून्य होगा तथा दूरी समय ग्राफ में एक सरल रेखा प्राप्त होगी। उनने बोला ना पुष्टि कीजिए, जब हमने की तो हमें पता चला कि यार ये तो एक सरल सीधी रेखा में चल रहा है। सो जाहिर सी बात है कि इनका एक्सेलरेशन यानी कि जो त्वरण होगा वो शून्य यानी कि जीरो ही निकल कर आएगा। तो हमें पता चला कि राम और श्याम जो है भैया वो दोनों ही नियत वेग से चल रहे हैं, यानी कि इनकी जो वेलोसिटी है वो कैसी है, नियत यानी कि कांस्टेंट। सो वेलोसिटी नियत यानी कांस्टेंट रहने के कारण इन दोनों का एक्सेलरेशन कैसा हो जाएगा, शून्य यानी कि जीरो।
अब वो डिपेंड करेगा क्वेश्चन के ऊपर कि क्वेश्चन में वेलोसिटी कितनी दी है, समझ रहे हो, उसके आधार पर हम इसे जान पाएंगे। जैसे हमें यहाँ पर दूरी समय ग्राफ दिया है, है ना, लेकिन हम क्या बोल रहे हैं कि भैया राम और श्याम दोनों ही नियत वेग से गतिमान है, इनकी वेलोसिटी यहाँ पर कैसी होगी, नियत यानी कि कांस्टेंट, जिसके कारण अगर हम इनका एक्सेलरेशन यानी त्वरण फाइंड करने जाएंगे सो ऑब्वियस सी बात है वो शून्य यानी कि जीरो ही निकल कर आएगा बेटा। जब ये कांस्टेंट नहीं होती ना, चेंज हो रही होती, या तो घटी रही होती या बढ़ रही होती तो एक अलग कंडीशन होती, लेकिन इस कंडीशन में क्या होगा, एक्सेलरेशन त्वरण जीरो होगा। इसी के साथ हमने देखा कि इसमें और अच्छे से हमने क्या जाना कि भाई यहाँ पे दूरी समय ग्राफ कैसा एक सरल सीधी रेखा में भी हमें दिखाई दे रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हमें पता है कि ये हमारे वेग में कोई चेंज ही नहीं हो रहा है, वेलोसिटी चेंज ही नहीं हो रही है। सो यही एक कारण है कि हमने इस प्रश्न का भी उत्तर अच्छे से जान लिया। अब आप सोच रहे होंगे कि ये त्वरण क्या होता है, चलो ये भी मैं आपको बता दूं जिन बच्चों को नहीं पता है बेटा, वेग नियत है का मतलब यहाँ पर इसी से, क्योंकि त्वरण का फॉर्मूला ही होता है वेग में परिवर्तन। ठीक है बेटा, वेग में परिवर्तन वो भी किसके साथ चंगू मंगू, समय के साथ। वेग में परिवर्तन वो भी किसके साथ, समय के साथ, इसलिए इसका फॉर्मूला v माइनस यू अपॉन में क्या होता है, t होता है। अब वेलोसिटी अगर कांस्टेंट ही है तो हम इसको समय से भाग देंगे, सो ऑब्वियस सी बात है कि इसका एक्सेलरेशन शून्य यानी कि जीरो ही आएगा, क्योंकि ये नियत है, कांस्टेंट है। अगर हम माइनस करेंगे सो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये शून्य होगा, जिसके कारण ऑब्वियस सी बात है ये क्या निकल कर आएगा, जीरो। लेकिन ये डिपेंड करेगा क्वेश्चन के ऊपर, प्रश्न के ऊपर। लेकिन इस लाइन से तो हमें यही समझ में आया कि भैया इस कंडीशन में एक सरल सीधी रेखा में हमने जाना कि एक्सेलरेशन जीरो होगा, तो हम ये नहीं कहेंगे कि राम और श्याम दोनों में से किसका एक्सेलरेशन ज्यादा है, दोनों का ही हमें यहाँ पर जीरो मिल रहा है। ओके डन। तो ये थी हमारी क्वेश्चन नंबर सेकंड की कहानी जो मैंने आपको यहाँ पर समझा दी है। हालांकि आप पेपर में इतना ही लिखेंगे, अगर प्रश्न आता है तो ये मैंने आपको एडिशनली बताया है कि क्या होता है त्वरण। नाउ नेक्स्ट आते हैं हम क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। तो चलिए जरा थर्ड की तरफ मूव करते हैं हम। वीडियो को लाइक करते चल रहे हो ना, अच्छा वीडियो को लाइक शेयर करते चल रहे हो ना भाई, इसमें कोई कंजूसी नहीं होनी चाहिए। मैम को आ, मैम केवल एक ही चीज बोलती हैं शुरू से ही कि लाइक करते चलो, शेयर करते चलो। ओके सो क्वेश्चन ये कह रहा है कि गति को बताने हेतु निर्देश बिंदु का क्या महत्व होता है। क्या बोल रहे हैं भैया, गति को बताने के लिए अगर हम गति बताना चाहते हैं तो इसके लिए निर्देश बिंदु का क्या महत्व है। सो बेसिकली निर्देश एक तरीके से हमें निर्देशन देता है, जानकारी देता है। तो सुनो, निर्देश बिंदु द्वारा हम वस्तु की स्थिति का पता लगा सकते हैं, इसीलिए हमारा निर्देश बिंदु कैसा होता है, महत्वपूर्ण होता है। किसी भी स्थिति का पता लगाने के लिए, वस्तु की स्थिति का पता लगाने के लिए निर्देश बिंदु हमारी क्या करता है, सहायता करता है। आगे इसी से रिलेटेड थोड़ा बड़ा क्वेश्चन मैंने लिया है, लेकिन उसका तरीका थोड़ा सा अलग है।
एक चीज और, जैसे गति या motion वाले चैप्टर में हमने वेलोसिटी पढ़ा, हमने गतियां पढ़ी, एक समान असमान, हमने यहाँ पर त्वरण पढ़ा, हमने चाल पढ़ी, हमने वेग, हमने और पढ़ा विस्थापन, दूरी। आपने नोटिस किया है क्या, कुछ लिमिटेड चीजें ही थी। अगर मैं देखूं तो हमने पॉइंट्स में बहुत सारी चीजें पढ़ी हैं, लेकिन आपने एक चीज ये नोटिस करी कि हमने जितना भी पढ़ा भाई उससे किसी भी तरह के घुमा फिरा के अजीबोगरीब क्वेश्चन भी बन रहे हैं। सो इसी तरह से आपको एक इसका बड़ा सा क्वेश्चन आगे मिलेगा जो थोड़ा सा घूम से क्या आपसे पूछा जाएगा, है ना। तो इसीलिए अगर आपके कॉन्सेप्ट अच्छे होंगे ना तो आप घूमोगे ही नहीं, क्योंकि आपको तो आंसर पता है। चलिए नेक्स्ट आते हैं आगे की तरफ। अब हम अगला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, प्रश्न नंबर चार, क्वेश्चन नंबर फोर, जो हमसे क्या कह रहा है कि नीचे दिया गया चित्र बच्चों ए बी सी तथा डी के विस्थापन समय ग्राफ को प्रदर्शित करता है। बिल्कुल सही बोला है। नीचे गया जो चित्र है बेटा वो ए बी सी डी के विस्थापन, ये ए का, बी का, सी का और डी, इन सब का क्या है डिस्प्लेसमेंट यानी कि विस्थापन और समय ग्राफ हमें बता रहा है। तो किस बच्चे का वेग जो है वो अधिकतम होगा? आप क्या बोल रहे हैं कि भैया किसकी वेलोसिटी की अगर मैं बात कर दूं वो ज्यादा होगी। क्वेश्चन ध्यान से सुनना, यहाँ वेलोसिटी के बारे में पूछा जा रहा है कि आपको ये सब देखकर क्या समझ में आ रहा है कि भैया किसकी वेलोसिटी ज्यादा होगी। एक और इंपॉर्टेंट चीज कि यहाँ पर विस्थापन समय ग्राफ दिया है। क्या दिया है? विस्थापन समय ग्राफ दिया है। सो नीचे दिया गया गया चित्र बच्चों ए बी सी डी के विस्थापन समय ग्राफ को बता रहा है और हमें बताना है कि ये जो बच्चों के बारे में बेसिकली इन्हें नाम दे दिया है A B C D, so किस बच्चे की वेलोसिटी सबसे ज्यादा है ये हमें बताओ। सो ये हमने नाम में हमें ये बांट के रखा है जिसके बारे में हमें ये बताना है। तो सुनो, हम अगर ध्यान से देखेंगे तो हम जानते हैं कि वेग क्या होता है। तो वेग हम कैसे निकालेंगे? विस्थापन समय ग्राफ के ढाल से। बिल्कुल सही बोला है। ये अगर हमारा विस्थापन है, ये हमारा समय है, ठीक है ना। हमने क्या देखा कि भैया अगर हमारे पास क्या होगा, विस्थापन, ठीक है बेटा, विस्थापन समय ग्राफ होगा, सो वहां से हम ढाल के रूप में क्या निकाल सकते हैं, सो वहां से भैया हम ढाल के रूप में निकाल सकते हैं, है ना। वहां से हम ढाल के रूप में क्या निकाल सकते हैं, सो हम निकाल सकते हैं वेलोसिटी यानी कि वेग। अब ग्राफ द्वारा स्पष्ट होता है कि बच्चे बी के विस्थापन समय ग्राफ की अगर हम बात करें तो इसका जो ढाल है वो दूसरे बच्चों की तुलना में कैसा है, काफी ज्यादा है। हमने देखा भाई ए का तो सबसे कम है, फिर ये थोड़ा सा ज्यादा सी, डी का थोड़ा और ज्यादा, और हमने देखा कि ढाल की अगर हम बात करें विस्थापन समय ग्राफ में बच्चे बी की, तो इसका जो ढाल है वो सबसे ज्यादा है। यही एक कारण है कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, तो इसका करेक्ट आंसर हम यही बोलेंगे, चारों बच्चों में से बी का वेग कैसा होगा ज्यादा, क्योंकि इसकी ढाल कैसी है, अधिक है। सो मैं आशा करती हूँ कि आपको पॉइंट समझ में आ गया होगा। हमने जान लिया कि इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर फोर होता है यहाँ पर डन। और हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ओके, सो ये है हमारा क्वेश्चन नंबर पांच। क्या ये संभव है कि आप विराम अवस्था में स्थित ट्रेन में बैठे हो और आपको ट्रेन जो है वो गतिशील प्रतीत हो? क्या ये संभव है? पॉसिबल है क्या ये? बिल्कुल संभव है, मैं आपको बताना चाहती हूँ, लेकिन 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 इसमें कुछ चीजें हमें ऐड करनी होगी। ऐसे हवा में कुछ भी पॉसिबल नहीं होता। साइंस पढ़ रहे हैं तो साइंस हर एक चीज होने के पीछे रीजन है बेटा। साइंस में, विज्ञान में हर एक चीज होने के पीछे रीजन है, कारण है। चलो उस कारण को जानते हैं। सो क्या ये पॉसिबल है कि आप विराम अवस्था में हैं, यानी कि बेटा आप रेस्ट में हैं, आप विराम अवस्था यानी रेस्ट में है और विराम अवस्था में स्थित ट्रेन में बैठे हो, है ना। अच्छा, विराम अवस्था में आप नहीं हो, विराम अवस्था में स्थित ट्रेन में आप बैठे हैं, तो आपको ट्रेन गतिशील प्रतीत होगी। तो बिल्कुल ये चीज संभव है। ध्यान से सुने, यदि इससे ट्रेन के अनुदिश अन्य ट्रैक पर, दूसरे ट्रैक पर दूसरी ट्रेन अगर चलती है तो विराम अवस्था में स्थित ट्रेन जो है वो विपरीत दिशा में चलती हुई प्रतीत होगी। क्या बोल रहे हैं कि भैया फिर जो विराम अवस्था में यानी कि जो रेस्ट में स्थित ट्रेन है ना, वो क्या होगा, ऑपोजिट डायरेक्शन में कुछ क्षण के लिए ऐसा महसूस होगा और वो चलती हुई प्रतीत होगी, है ना। तो हमने जान लिया कि हाँ जी ये संभव है और हमने कंडीशन भी देख ली कि कब। अभी हमारे सारे के सारे बेटा अति लघुत्तरीय प्रश्न ही चल रहे हैं। कौन से चल रहे हैं? तो सबके सब अभी हमारे अति लघुत्तरीय प्रश्न ही चल रहे हैं, जिसका सिक्स क्वेश्चन ये रहा आपके सामने कि वेग समय ग्राफ के अधीन क्षेत्र से मापी गई राशि क्या होती है। जब मैंने आपको ग्राफ वाला सेक्शन पढ़ाया था वहां पर इस तरह के काफी सारे क्वेश्चंस देखने को मिले थे, काफी सारे कॉन्सेप्ट जानने को मिले थे, तो आपको याद करना है। और मैं एक चीज और, वे बच्चे जिन्होंने चैप्टर पूरा अच्छे से नहीं पढ़ा है बेटा, सीधे आए हैं हम एमआईक्यूज देखने की तरफ, उनको कुछ ना समझ में आएगा। क्यों? क्योंकि अभी उनके कॉन्सेप्ट ही क्लियर नहीं है, उन्हें यही नहीं पता है कि चाल क्या होती है, दूरी और विस्थापन एक ही नहीं होते हैं, अलग-अलग होते हैं, चाल और वेग एक ही नहीं होती है, अलग-अलग होते हैं, उन्हें ये पता ही नहीं है। सो प्लीज ध्यान रखिएगा इन चीजों का। और वेग समय ग्राफ के अधीन क्षेत्र से मापी गई राशि क्या होती है, तो वेग समय ग्राफ के द्वारा जो घेरा गया क्षेत्रफल है वो विस्थापन के परिमाण के बराबर होता है। किसके बराबर होता है? सो भैया वेग समय ग्राफ की अगर मैं बात करती हूँ, है ना, किसकी बात करती हूँ? सो मैं अगर बात करती हूँ वेग समय ग्राफ की, सो इसके द्वारा घेरा गया जो क्षेत्र, क्षेत्र बोले तो बेटा या हम क्षेत्रफल एरिया भी बोल सकते हैं, है ना, वो एरिया के परिमाण उसके मैग्नीट्यूड के क्या होता है, बराबर होता है। ठीक है, सो ये था इसका क्वेश्चन का आंसर। नाउ अगला क्वेश्चन नंबर सेवन, जब एक व्यक्ति अपनी कार द्वारा यात्रा कर रहा था तो उसने पाया कि कार के औसत वेग का जो परिमाण है वो औसत चाल के तुल्य है, तब कार के पथ की पहचान करने को बोल रहे हैं। क्या बोल रहा जा रहा है? ध्यान से सुनो, बहुत ध्यान से सुनो। जब एक व्यक्ति अपनी कार द्वारा यात्रा कर रहा था तो उसने पाया कि कार के औसत वेग यानी एवरेज वेलोसिटी का परिमाण और औसत चाल के तुल्य है। हमने क्या देखा, औसत वेग का जो परिमाण है वो औसत चाल के तुल्य है। तब कार के पथ की पहचान करने को बोल रहे हैं। तो सुनो, जब कार एक सरल रेखीय पथ में होगी, मतलब कार किस कैसे चल रही होगी कि ये चीज संभव होगा, तो कार एक सरल रेखीय पथ में होगी, एक सरल रेखीय पथ में कार होगी, तब कार के औसत वेग का परिमाण यानी कि भैया उसकी जो एवरेज वेलोसिटी है वो और औसत चाल के ये तुल्य होता है। औसत वेग का परिमाण जो है वो औसत चाल के तुल्य होता है, लेकिन कंडीशन क्या होगी कि कार एक सरल रेखीय गति में गतिमान होगी। ठीक है, अच्छा मुझे याद आ रहा है जहां तक मैंने इससे रिलेटेड एक न्यूमेरिकल भी कराया है, है ना। आ, हमने चैप्टर के बीच में जो पूछे जाते हैं या एनसीईआरटी कहीं तो बेटा ये करवाया है दोनों में से, है ना, या तो एनसीईआरटी में हमने ये किया या तो उसमें किया, बट यस आपको कहीं ना कहीं तो ये मिलेगा। और ओवर ओवरऑल देखें तो हम बाहर से कुछ नहीं पढ़ रहे, हमने जो पढ़ा है, हमारा जो एनसीईआरटी का हमने बुक अपनी पढ़ी है उसी से रिलेटेड ही हम सब कुछ पढ़ रहे हैं, आउट ऑफ सिलेबस नहीं है। हाँ, हमारे कॉन्सेप्ट का लेवल थोड़ा हाई हो सकता है, है ना, हम चीज़ें थोड़ा और डिटेल में जाके पढ़ सकते हैं, लेकिन पढ़ेंगे उससे रिलेटेड। ऐसा नहीं है कि भैया हम नाइन्थ क्लास में तो बारहवीं क्लास का फिजिक्स पढ़ेंगे, नाइन्थ क्लास में तो बारहवीं क्लास की बायो पढ़ेंगे, नहीं। हम अपना लेवल टेन टू फिफ्टीन परसेंट अप रखेंगे ताकि हमसे अगर घुमा फिरा के भी कुछ पूछे तो हमसे बन जाए। ओके, नाउ नेक्स्ट आते हैं अब हम। अब आ गया है लघु उत्तरीय प्रश्न। फाइनली यहाँ पर अति लघु उत्तरीय प्रश्न होते हैं कंप्लीट एंड स्टार्ट हो रहे हैं क्या लघु उत्तरीय प्रश्न। नीचे दिए गए ग्राफ, नीचे तो बेटा जगह नहीं है, साइड समझ जाना भावनाओं को, ए और बी द्वारा जिसे प्रदर्शित किया गया है। आप देख पा रहे होंगे ए एक ग्राफ है, बी एक ग्राफ है, यहाँ पर दो ग्राफ दिए गए हैं जो बेसिकली चाल समय ग्राफ है। चाल समय ग्राफ ये भी है, लेकिन एक दिक्कत है, ये जो ग्राफ है वो तो नीचे की ओर झुका है और हमने देखा कि ये ग्राफ हमें कुछ ऐसा प्रतीत हो रहा है। मैम दोनों में डिफरेंस क्या है? देखो डिफरेंस तो है, मैं ये नहीं कहूंगी कि अंतर नहीं है। दोनों ग्राफ को अगर ध्यान से देखोगे तो एक नीचे की तरफ आ रहा है और ये चाल समय ग्राफ है और एक हमें ऐसा कुछ जाता हुआ प्रतीत हो रहा है। चलिए ध्यान से सुनिएगा, अब बात ऐसी है कि ये हमें क्या बता रहा है। सो ग्राफ ए ये प्रदर्शित करता है कि वस्तु कुछ प्रारंभिक चाल से गति प्रारंभ करती है और फिर इसकी चाल डिक्रीज होकर घटकर क्या हो जाती है, शून्य हो जाती है। मैंने क्या बोला? सो मैंने ये बोला कि एक वस्तु है, ये प्रदर्शित करती है, वस्तु कुछ प्रारंभिक चाल से गति गति प्रारंभ करती है और फिर इसकी चाल जो है भैया वो धीरे धीरे घटकर क्या हो जाती है, सो वो डिक्रीज हो जाती है, यानी कि कम हो जाती है। ग्राफ दो बता रहा है कि पहले वस्तु अवमंदित तो होती है और फिर उसके पश्चात एक असमान रूप से क्या होती है, त्वरित तो होती है, है ना, उसका अवमंदन हो रहा है और उसके बाद वो क्या कर रही है, समान रूप से नहीं बल्कि असमान रूप से त्वरित हो रही है। तो जो ग्राफ में हम इस प्रकार से देख भी पा रहे हैं, जिसके आधार पर हमने इस ग्राफ को देखकर इसके बारे में थोड़ा थोड़ा सा लिखना बेटा, ज्यादा नहीं, प्रूफ करने मत बैठ जाना इसे, यहाँ पर इतना पूछा ही नहीं है। सिंपली हमने बोला है कि ग्राफ ए और ग्राफ बी आपको क्या बता रहा है आप बता दो, तो हमने देख लिया भैया ये नीचे की तरफ जा रहा है, हमने इसे देख लिया कि पहले ये अवमंदित हो रही है और फिर असमान गति से चल रही है। ओके चलिए नेक्स्ट आते हैं अब हम क्वेश्चन नंबर नाइन। क्या नियत चाल से गतिमान वस्तु को त्वरित किया जा सकता है? अपने उत्तर के उदाहरण सहित पुष्टि कीजिए। बेटा ध्यान से सुनना, यहाँ पर बोल रहे हैं क्या नियत चाल से, चाल कैसी हो, नियत हो, यानी कि बेटा कांस्टेंट हो। क्या बोला जा रहा है, नियत हो यानी कि कांस्टेंट हो। तो क्या नियत चाल से गतिमान वस्तु को त्वरित किया जा सकता है? अपने उत्तर के उदाहरण के साथ पुष्टि करने को कह रहे हैं। तो यदि किसी वस्तु की गति की दिशा परिवर्तित तो होती है, हमने फर्स्ट क्वेश्चन जो पढ़ा ना उसी का एक बड़ा सा मैं आ, लेकर आई हूँ लघुत्तरीय में, वहां तो हम इतना नहीं लिख सकते थे, हाँ या ना में आंसर देना था, लेकिन यहाँ पर हम पूरा लिख सकते हैं। बट लेकिन बेटा क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा के पूछा है, सीधा नहीं है ना। जैसे अभी वो एक और था ना, वो निर्देश बिंदु आगे आएगा, उसको भी घुमा के ही पूछेंगे। और अगर ऐसे क्वेश्चन अति लघुत्तरीय से लघुत्तरीय में आ जाए फिर मैम हम क्या करेंगे, मैम आपको बताएंगे कि आपको क्या करना है। सो, क्या नियत चाल से गतिमान वस्तु को त्वरित किया जा सकता है? अपने उत्तर के उदाहरण सहित पुष्टि कीजिए। यदि किसी वस्तु की गति की दिशा परिवर्तित होती है, क्या बोल रहे हैं कि अगर भैया किसी भी ऑब्जेक्ट या किसी भी वस्तु की गति की जो दिशा है वो चेंज होती है तो नियत चाल से गतिमान वस्तु को त्वरित किया जा सकता है। क्या बोल रहे हैं कि भैया फिर नियत चाल से, कौन सी चाल से, एक नियत चाल से गतिमान वस्तु को हम त्वरित कर सकते हैं, उसे एक्सेलरेट कर सकते हैं। जैसे उदाहरण से हम जाने, सबसे बेस्ट है ऐसी चीजें उदाहरण से समझो। वृत्तीय पथ पर नियत चाल से गतिमान वस्तु को त्वरित किया जा सकता है क्योंकि इस प्रकार की गति में दिशा की गति की दिशा निरंतर चेंज होती रहती है। आप एक बात बताओ, अगर गति की दिशा चेंज ही नहीं होगी तो ऑब्वियस सी बात है कि फिर वो एक किसी भी सरल रेखा में जाकर कहीं पर वो ऑब्जेक्ट गिर जाएगा। ठीक है, जैसे मान लो कि मैंने एक पत्थर लिया, उससे एक रस्सी बांधी और मैंने उससे गोल गोल घुमाना स्टार्ट कर दिया। अगर मैं उसे दिशा प्रदान नहीं करूंगी, है ना, वेलोसिटी तो मिल रही है लेकिन डायरेक्शन भी तो मिल रही है, अगर मैंने उसे छोड़ दिया तो वो भी किसी भी एक डायरेक्शन में जाकर गिर जाएगा। सो यदि किसी वस्तु की गति की दिशा परिवर्तित तो होती है तो नियत चाल से गतिमान वस्तु को त्वरित किया जा सकता है। उदाहरण के लिए वृत्तीय पथ पर, वृत्तीय पथ पर नियत चाल से गतिमान वृत्तीय पथ पर नियत चाल से गतिमान वस्तु को त्वरित किया जा सकता है, क्योंकि इस प्रकार की गति में, क्योंकि इस प्रकार की गति में गति की दिशा निरंतर परिवर्तित होती रहती है और वस्तु हमेशा वृत्तीय पथ के केंद्र की ओर त्वरित होती है। किसकी ओर? सो ये हमेशा केंद्र की ओर क्या होती है? त्वरित होती है और वह अपने वृत्तीय पथ पर आसानी से घूमती रहती है। ठीक है, चलिए, तो ये थी इसकी कहानी, है ना। आप सब एक चीज और, जैसे अब आप सबके माइंड में हो सकता है आंसर आ रही हो, कुछ बच्चों के माइंड में नो डाउट आंसर तो आते हैं, ऐसा नहीं है भाई, मेरे प्यारे प्यारे से बच्चे, बड़े अच्छे बच्चे हैं ये। तो एक बात मुझे बताओ, फिर आपका मन करता होगा ना कि आंसर मैम मुझे भी बताना है, तो आप कमेंट सेक्शन में लिख देना। ऐसा कोई क्वेश्चन जिसका आपको आंसर लग रहा है कि आप और बेटर तरीके से लिख सकते हो, सो प्लीज आप बिल्कुल तरीके से अच्छे से फ्री हो कमेंट सेक्शन में आंसर देने के लिए, बिल्कुल आंसर देना। ओके, तो इसमें बताइए क्या होगा, पहले तो मैं देख लूंगी कि आप किस लेवल तक सोच पा रहे हो। बेटा रट के नहीं पढ़ना होता है, फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, बायोलॉजी हो, रट के काम नहीं चलने वाला। काम कैसे चलेगा? अच्छे से समझ के, अच्छे से पढ़ के। अगर हमने अच्छे से पढ़ा नहीं है, समझा नहीं है, फिर तो हमें आंसर रटना ही पड़ेगा और रटी हुई चीज़ लंबी याद नहीं रहती। और हमारा जीवन तो बहुत लंबा है, अभी देखा जाए, अभी तो हमारी जर्नी स्टार्ट हुई है, आपकी, मेरी तो हो चुकी, मैंने नाइन्थ टेंथ सब दे दी है, है ना। सो आपकी जर्नी अभी स्टार्ट हुई है, जिसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जिसके लिए आपको एक एक छोटी छोटी चीज़ों को याद रखना होगा। ओके, चलिए, so question number nine done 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 done. Next आते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ। भैया बड़ी प्यारी सी डेफिनेशन है, विस्थापन को परिभाषित कर दीजिए और ये एक सदिश राशि है या फिर एक अदिश राशि है, इसके बारे में बता दीजिए। अब देखो भाई विस्थापन कहाँ से घूम फिर के कैसे कैसे क्वेश्चन आ जाते हैं इससे। कितना सिंपल सा क्वेश्चन है, लघु उत्तरीय में पूछा उसके अकॉर्डिंग आंसर देंगे, बहुत छोटे शब्दों में भी नहीं हो और बहुत बड़े शब्दों में भी नहीं हो। तो हमने क्या देखा भाई, विस्थापन क्या है, तो विस्थापन किसी वस्तु की प्रारंभिक स्थिति और अंतिम स्थिति के बीच की सबसे छोटी दूरी। बेटा छोटी दूरी भी बोल सकते हैं हम इसे, न्यूनतम दूरी भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं, छोटी दूरी या न्यूनतम दूरी भी बोल सकते हैं, भले ही पथ कोई भी क्यों ना हो। और विस्थापन कौन सी राशि है, एक सदिश राशि है। सदिश राशि एक ऐसी राशि होती है बेटा जिसमें परिमाण भी होती है और क्या होता है, डायरेक्शन यानी कि दिशा भी होती है। सो जहां पर जहां पर भी भैया परिमाण भी हो और दिशा भी हो, सो वो एक सदिश राशि होगी। और यस, विस्थापन एक सदिश राशि है। सो क्वेश्चन में केवल डेफिनेशन पूछी थी, ध्यान रखना। अगर लघुत्तरीय में पूछा है तो ये मत सोचना कि अरे डेफिनेशन पूछी और सदिश सदिश पूछा है, मन से एक दो लाइन और लिख दो, नहीं।
अच्छा एक बात बताओ, जैसे घर में आपको कोई भी काम बोला जाता है, कोई भी एक्स वाई जेड काम बोला जाता है, क्या करते हो आप? हाँ मम्मी बोल रही है कि बेटा जो है फ्रिज में बॉटल भर के रख दो, तो आप क्या करते होगे? बॉटल भरने के साथ साथ और भी चीज़ें फ्रिज में रख देते होगे क्या? या मार्केट से बॉटल और खरीद कर लेके आते होगे क्या? नहीं, जितना बोला होती तो उतना ही तो करते होगे। तो सेम यहाँ पर भी लघु उत्तरीय में भले ही आपको कितना आंसर आ रहा है कि भैया विस्थापन जीरो भी हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव, वो मैटर ही नहीं करता है। मैटर ये करता है क्वेश्चन क्या पूछा है। सो इसके अकॉर्डिंग क्वेश्चन नंबर टेन का हमने आंसर यहाँ पर देख लिया है। अब आते हैं भैया इलेवन की तरफ। तीन तरीके के प्रश्न पूछे हैं। कितने? तीन तरीके के, तीन प्रकार के प्रश्न पूछे हैं। पहला तो गति क्या है ये बता दो, दूसरा बता दो गति के प्रकार, और तीसरा बता दो त्वरण का मात्रक क्या होता है। क्या बोला जा रहा है? गति क्या है, गति किसे कहते हैं, गति के प्रकार बता दो, और बता दो कि त्वरण का मात्रक क्या होता है। तो यदि कोई वस्तु, अगर कोई वस्तु समय के साथ अपनी स्थिति चेंज करती है, परिवर्तित करती है, तो वह अपनी स्थिति परिवर्तन की गति कहलाती है। मतलब तो वह स्थिति परिवर्तन ही क्या कहलाती है, गति कहलाती है। और भैया ये मेनली दो प्रकार की होती है। कितनी? दो। एक होती है समान गति, जिसे हम एक समान गति बोलते हैं। क्या बोलते हैं? जिसे हम एक समान गति कहते हैं। और एक होती है असमान गति, तो वो तो असमान के ही नाम से जानी जाती है। तो हमने क्या क्या देखा, गति की डेफिनेशन, परिभाषा क्या है, है ना, और कोई भी वस्तु अपनी गति, अच्छा कोई भी चीज motion में कब होगा, जब उसकी स्थिति में परिवर्तन होगा। फॉर एग्जाम्पल मैं अभी आपके सामने ऐसे खड़ी हूं तो मैं motion में थोड़ी ना हूं, लेकिन अगर मेरी स्थिति में परिवर्तन होता है, कोई चेंज होता है, तो आप क्या कहोगे, मैम तो अभी motion में है, यानी कि मैम अभी गति की अवस्था में है। तो बिल्कुल कोई वस्तु वस्तु जो है वो समय के साथ अगर अपनी स्थिति चेंज करती है, उसकी स्थिति में परिवर्तन होता है, तो वही क्या कहलाती है, गति कहलाती है। और इसका जो प्रकार कितने प्रकार की होती है मेनली दो प्रकार की, एक होती है एक समान गति और दूसरी होती है असमान गति। नेक्स्ट आते हैं त्वरण का एसआई मात्रक क्या होता है भैया, ये मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है। क्या होता है? मीटर पर सेकंड स्क्वायर क्यों होता है ये भी मैं आपको बता सकती हूँ, क्योंकि त्वरण का फॉर्मूला होता है वेग में परिवर्तन की दर। अभी तो हमने जाना था कि भैया वेग में परिवर्तन की दर को ही हम क्या कहते हैं, सो भैया इसकी दर को ही हम तो, जो वेग में परिवर्तन की दर को अगर हम समय से भाग करते हैं तो हम यहाँ से क्या फाइंड कर सकते हैं बेटा, एक्सेलरेशन यानी कि त्वरण। अब हम क्या करने वाले हैं, सो हम ये करने वाले हैं भैया वेग का फॉर्मूला, वेग की यूनिट क्या होती है वेलोसिटी की, मीटर पर सेकेंड, और टाइम की क्या होती है, सो उसकी भी सेकंड होती है। तो हमने जाना कि ये क्या हो जाएगी मीटर पर सेकेंड, यानी त्वरण का एसआई मात्रक भी क्या होगा बेटा, मीटर पर सेकेंड। चलो जल्दी से ले लो इसका स्क्रीनशॉट, फिर हम आगे बढ़ेंगे फटाफट से।
चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। तो स्क्रीनशॉट ले लिया आपने, सारी चीजें done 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 done. Okay now next आते हैं अब हम हमारे अगले प्रश्न की तरफ, जो कि ये प्रश्न हमारा बारह। निम्नलिखित ग्राफों में से प्रत्येक के द्वारा किस प्रकार की गति प्रदर्शित होती है? भैया दो तरीके के ग्राफ हमारे सामने दिए हैं, है ना, और हमें दूरी समय ग्राफ दिया है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या दिया है? दूरी समय ग्राफ दिया है। हमने एक चीज नोटिस की, जैसे हमसे बोल रहे हैं ना कि निम्नलिखित ग्राफों में से प्रत्येक के द्वारा किस प्रकार की गति हमें जो है प्रदर्शित हो रही है। हमने देखा कि भाई दूरी समय ग्राफ में यहाँ पर जो गति है वो कैसी है, यहाँ पर एक सीधी रेखा में है ना, दूरी समय ग्राफ ये एक स्ट्रेट लाइन सीधी रेखा में, और हमने देखा कि भाई दूरी समय ग्राफ यहाँ पर ये ऐसा गया और फिर ये ऐसा गया, मतलब ये तो बड़ा अजीब सी कहानी नहीं हो गई? बिल्कुल हुई है। इसके होने के पीछे कारण है, और कारण क्या है तो ध्यान से सुनिएगा। फर्स्ट कंडीशन, पहली कंडीशन में वस्तु रेस्ट में है यानी विराम अवस्था में। सेकंड कंडीशन में वस्तु की गति असमान गति है। कौन सी गति है? ऑब्वियस सी बात है भाई, ये समान गति नहीं है, समान होती तो ऐसा थोड़ी ना होता है समान गति में। तो हमने देखा ये पहले ऐसे गई और फिर ऐसे चली गई, यानी कि इसकी गति कैसी होगी? असमान। और पहली कंडीशन में वस्तु किसमें है? रेस्ट यानी कि विराम। आपको पता है वस्तु रेस्ट में कब होती है? जैसे मान लेते हैं आप दूरी समय ग्राफ पे ना, तो सुनो अब मैं इसको आपको अच्छे से ही एक्सप्लेन कर देती हूँ। ये है हमारा एक्स अक्ष, ठीक है, और ये है हमारा वाई अक्ष। जिनको लग रहा है कि मैम ये रेस्ट में क्यों है दूरी समय ग्राफ, है ना, तो विराम अवस्था में इसलिए क्योंकि मान लेते हैं कोई व्यक्ति है, है ना भैया, एक सेकंड का उसने समय लिया और उसने 10 मीटर की दूरी तय करी, ठीक है, फिर दो सेकंड का समय लिया तब भी उसने दूरी 10 मीटर ही तय की, तीन सेकंड का समय लिया तब भी उसकी दूरी कितनी थी, तो वो 10 मीटर ही थी। तो ग्राफ कैसा बनेगा? ऐसा ही तो बनेगा। इसी को तो हम तो कहते हैं स्ट्रेट लाइन motion, सरल रेखीय गति। हमने क्या देखा, यहाँ पर जो गति है सरल रेखीय, सॉरी सरल रेखीय नहीं होगी, सरल रेखीय ऊपर चली जाएगी। इसी को हम क्या कहते हैं? विराम यानी कि रेस्ट। बात समझे कि नहीं? इसी को हम क्या कहते हैं? विराम यानी कि रेस्ट कहते हैं। जो एक यहाँ पर जो हम बोल सकते हैं जो दूरी तय की गई है उसमें कोई परिवर्तन ही नहीं हुआ है, समय परिवर्तित हुआ है लेकिन दूरी नियत यानी कांस्टेंट ही रही, जिसके कारण हमने देखा कि भैया ये समय के कैसे है, पैरेलल है। ठीक है, तो निम्नलिखित ग्राफों में से दूरी के द्वारा किस प्रकार की गति प्रदर्शित होती है? सो पहली वाली तो विराम यानी कि रेस्ट में है, और दूसरी वाली की अगर बात करें तो वो असमान गति होगी। एक छोटू सा और एक बहुत ही आसान सा क्वेश्चन, जल्दी से मुझे बताओ कि ये विराम असमान गति है या असमान गति है?
अगर कोई वस्तु जो है भैया वो विरा, विराम अवस्था में है यानी कि रेस्ट में है, तो आंसर दो जल्दी से कि ये स, अ, स, एक समान गति कर रहा है या फिर असमान कर रहा है। जल्दी से मुझे आंसर चाहिए, ठीक है। ओके, नाउ क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ आते हैं। अब हम, हम किसी वस्तु के स्थान की व्याख्या किस प्रकार कर सकते हैं? किसी भी वस्तु की स्थान की व्याख्या बोल रहे हैं, हम कैसे करेंगे भैया? उसके मूल बिंदु के आधार पर। किसके आधार पर? सो हम किसी भी वस्तु के स्थान की व्याख्या, किसी वस्तु के स्थान की व्याख्या करने तो हमें एक निर्देश बिंदु की क्या होगी, रिक्वायरमेंट होगी, आवश्यकता होगी, और इसी को हम क्या बोलते हैं, मूल बिंदु कहते हैं। अब देखो भाई, मूल बिंदु, निर्देश बिंदु, निर्देश बिंदु अभी थोड़ी देर पहले अति लघु उत्तरीय में आया था, हमने सिंपली निर्देश बिंदु की एक लाइन में कहानी फिनिश कर दी थी क्योंकि वो अति लघु उत्तरीय का था। लेकिन यहाँ क्वेश्चन को थोड़ा चेंज कर दिया है, बोल रहे हैं कि हम किसी वस्तु के स्थान की व्याख्या किस प्रकार कर सकते हैं और क्वेश्चन भेज दिया उनने लघु उत्तरीय में। तो इस कंडीशन में हम अपने क्वेश्चन को और अच्छे से समझाने के लिए एग्जाम्पल मेंशन कर सकते हैं। हमने देखा किसी वस्तु के स्थान की व्याख्या करने हेतु हमें एक निर्देश बिंदु की आवश्यकता होती है, इसी को हम मूल बिंदु कहते हैं। हमने पहले इसे समझा दिया, अब इसे और अच्छे से समझाते हैं कि मान लेते हैं कि शहर में पुस्तकालय जो है यानी कि जो लाइब्रेरी है भैया वो रेलवे स्टेशन से दो किलोमीटर दूर उत्तर में है, उत्तर दिशा में है। आप कह रहे हैं कि इस उदाहरण में हमने पुस्तकालय के स्थान को बताने के लिए हमने क्या बोला कि शहर में पुस्तकालय जो है ये जो है वो रेलवे स्टेशन से दो किलोमीटर दूर है। अब हमें यहाँ पुस्तकालय को बताना था, जिसके लिए हमने रेलवे स्टेशन का सहारा लिया, और यही हमारा क्या है, निर्देश बिंदु, जो हमें निर्देशन या एक तरीके से जानकारी ही तो दे रहा है ना, इसी के माध्यम से। तो मैं आपसे अगर बोल रही हूँ कि भैया जो पुस्तकालय है वो रेलवे स्टेशन से दो किलोमीटर दूर उत्तर में है, अब आपको एक मैंने निर्देश दे दिया, एक जानकारी दे दी कि अगर आप पुस्तकालय लाइब्रेरी नहीं पहुंच पा रहे हो तो रेलवे स्टेशन तक जाओ, है ना, और रेलवे स्टेशन से वो दो किलोमीटर दूर उत्तर में ही है, तो आप रेलवे स्टेशन तक तो जाओगे, तो मैंने जो आपको रेलवे स्टेशन बोला वही उसका क्या होगा, निर्देश बिंदु कहलाएगा। ओके, सो आई थिंक आप समझ गए होंगे, आपको मेरी बात अच्छे से क्लियर हो गई होगी। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन ये रहा आपके सामने। ग्राफ दर्शाए ग्राफ में दो वस्तुओं ए तथा बी के विशेष अवधि के तीन भिन्न भिन्न स्थितियों की स्थिति समय ग्राफ जो है यहाँ पर प्रदर्शित है। तो स्थिति समय ग्राफ, स्थिति समय ग्राफ और स्थिति समय ग्राफ तीनों ही चीजें आपके सामने हैं। जहां हमने देखा कि भाई कहानी तो थोड़ी गड़बड़ है, ए और बी तो दोनों में है। हमने देखा ये जो हमने देखा या, ये ऐसे नीचे आया और ये ऐसे ऊपर जा रहा है, फिर हमने देखा कि ये यहाँ से ऐसे जा रहा है, ये यहाँ से ऐसे जा रही है, ये ऐसे गया, ये ऐसे गया। हमारी तो ग्राफ की तीनों की ही कंडीशन अलग-अलग है।
है कि नहीं बेटा, आप मुझे बताओ। जब हमने तीनों ग्राफ बहुत ध्यान से देखा, हमने कहा ये तीनों की कंडीशन ही अलग है, अब क्या करेंगे तो सुनो किस स्थिति में, अब इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन है, तीन क्वेश्चन है, तीनों के आंसर वन बाय वन करके देते हैं। सो, हमने जान लिया स्थिति समय ग्राफ। स्थिति हमेशा यहाँ पर होती है जो बेसिकली हमें दूरी, विस्थापन, वेग, चाल कुछ भी बता सकती है, और टाइम हमेशा नीचे रहेगा, है ना, चाल तो नहीं सॉरी, लेकिन दूरी, विस्थापन, वेग हम बोल सकते हैं। ये सारी चीजें हमको यहाँ मिलेंगी, है ना, ये सब हमें यहाँ मिलेंगे और समय हमको यहाँ पर मिलेगा। अब बात आती है कि मैम एक बात बताइए, तीनों के आंसर हमें चाहिए, तो ठीक है, सिंपल है, किस स्थिति में उनके बीच की दूरी समान है? आप मुझे एक बात बताओ, कौन सी सिचुएशन ऐसी लग रही है जहां पर उनके बीच की दूरी इक्वल है, समान है? सेकंड क्वेश्चन कह रहा है किस स्थिति में वे विपरीत डायरेक्शन, ऑपोजिट डायरेक्शन में है। थर्ड कंडीशन कह रही है कि किस स्थिति में वे एक दूसरे को प्रतिच्छेद कर रहे हैं, काटने का काम कर रहे हैं, कह सकते हैं ऐसा। सो ध्यान से सुनिएगा, जब आप ये वाली कंडीशन देखोगे तो आपको पता चलेगा भैया ग्राफ थर्ड में वस्तुओं के मध्य की दूरी कैसी है। सो हमने जाना कि ग्राफ थर्ड की अगर हम बात करते हैं तो इसमें वस्तुओं के बीच की दूरी कैसी है, समान है, है कि नहीं है। इसने यहाँ से चलना शुरू किया, इसने यहाँ से चलना शुरू करा और इनके बीच की जो दूरी है वो इक्वल है, यानी कि समान। अब नेक्स्ट आते हैं किस स्थिति में वे विपरीत दिशाओं में गतिमान है। भैया यहाँ पर ये विपरीत दिशा में गतिमान है, समझ रहे हो। तो ग्राफ फर्स्ट में वस्तुएं ऑपोजिट डायरेक्शन में है एंड थर्ड आते हैं हम कि किस स्थिति में वो एक दूसरे को प्रतिच्छेद कर रहे हैं। भैया इसमें भी कर रहे हैं प्रतिच्छेद, इसमें भी एक दूसरे को क्रॉस करते हुए जा रहे हैं। तो ग्राफ एक और दो में वस्तुएं एक दूसरे को पार यानी क्रॉस करेंगी, क्योंकि स्थिति समय ग्राफ में रेखा एक दूसरे को प्रतिच्छेद कर रही है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। कुछ भी मन से नहीं किया है, सब हमने क्वेश्चन को देखा, पढ़ा, हमने ग्राफ देखा, अच्छे से जाना कि भाई कुछ ऊपर कुछ नीचे, कुछ तो भी कहानी चल रही, जिसके आधार पर भले ही उनने एरो नहीं बनाया, हमें नंबरिंग नहीं दी, कोई नंबर संख्या नहीं दी है, कोई डिजिट नहीं है हमारे पास, कोई डायरेक्शन नहीं, दैट्स वाई, फिर भी दैट्स वाई तो नहीं, फिर भी हमने इसका आंसर यहाँ पर देख लिया क्योंकि ग्राफ हमें समझ में आ गया। ओके, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं, क्वेश्चन नंबर 15। ओ भाई ये तो एक न्यूमेरिकल आ गया है, जानबूझ के लिया है, मैंने ही लिया है। आप देखो भाई इस चैप्टर में ना मोस्टली आपको ऐसी चीजें मिलेंगी न्यूमेरिकल्स वाली, लघुत्तरी में भी दीर्घ में भी, पर मैंने ज्यादा न्यूमेरिकल्स इस वाले सेशन में नहीं लिए हैं, लिमिटेड ही लिए। अगला एक सेशन आएगा जिसमें हम ढेर सारे न्यूमेरिकल्स ही सॉल्व करेंगे, मैं सब बताऊंगी कैसे करना है। हालांकि जब से ये स्टार्ट ही हुआ है चैप्टर तब से हम यही कर रहे हैं, लेकिन इस सेशन में तो हम विशेष रूप से, है ना, नेक्स्ट वाले में तो हम विशेष रूप से इसके बारे में ही जानेंगे। आप ध्यान से सुनो इस न्यूमेरिकल को आप कैसे सॉल्व करोगे। सबसे पहले तो इसे बहुत अच्छे से रीड करो, अच्छे से पढ़ो क्या कह रहा है क्वेश्चन। एक ट्रेन जो है आराम से चलना शुरू करती है। भैया सुनो, आराम से अगर वो चलना शुरू कर रही है ना तो आपको उसने आपको एक संकेत दिया है कि जो ट्रेन है वो रेस्ट में थी और वो उससे चलना शुरू कर रही है और पाँच सेकंड के लिए वो पाँच मीटर पर सेकंड स्क्वायर की दर से समान रूप से गति करती है। टाइम दिया है आपको यहाँ पर और यहाँ पर क्या दिया है आपको, सो ये कोई वेलोसिटी नहीं है, एक्सेलरेशन है, त्वरण है। और पाँच सेकंड में ट्रेन के वेग की आपको गणना करनी है, पाँच सेकंड में जो वेग है उसकी आपको गणना करनी है। सो, जब हमने क्वेश्चन पढ़ा, ऐसे ही पढ़ना, पहले फटफट लिखते चलो, पहले क्वेश्चन पढ़ो, नहीं समझ में आए दो बार पढ़ो, तीन बार, चार बार, यहाँ छपेगा। अब क्या करोगे, जब क्वेश्चन थोड़ा समझ में आ जाए और फिर भी दिक्कत आए तो जितनी चीज़ें दी हैं उसे नोट डाउन करो और जो निकालने को बोला उसे लिख लो। अरे कुछ तो दिमाग चलाओगे ना, फिर पूरा नहीं तो कुछ तो चला सकते हो। तो हमने क्या देखा भैया, हमें क्या दिया है, इनिशियल वेलोसिटी दी है जो कि है शून्य यानी जीरो, यू हमारा प्रारंभिक वेग होता है। हमें टाइम दिया है और वो कितना दिया है भैया, पाँच सेकंड का। हमें यहाँ पर क्या दिया है, एक्सेलरेशन दिया है, वो भी दिया है पाँच मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। और हमें क्या दिया है यहाँ पर, फाइनल वेलोसिटी फाइंड करने को बोल रहे हैं, है ना, ट्रेन के वेग की गणना करो लेकिन पाँच सेकंड में, ठीक है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, फॉर्मूला लगा देंगे, है ना। हम किसका लगा सकते हैं, सीधे एक्सेलरेशन का भी लगा ही सकते हैं। So v minus U upon में क्या होता है भैया, ये t होता है। हमने देखा एक्सेलरेशन हमारा पाँच ही है, हमने देखा वेलोसिटी v हमारी कितनी हो जाएगी तो हमें पता ही नहीं है, u हमारा कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। टाइम हमारे पास कितना दिया है पाँच, सो ये पचास पच्चीस इज इक्वल्स टू वी, यानी यहाँ पर बेटा हमारा जो v निकल कर आएगा वो 25 मीटर पर सेकेंड निकल कर आएगा। यही इसका क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। समझ गए, यही इसका क्या है भैया, करेक्ट आंसर है। तो हमने इसको कुछ इस प्रकार से यहाँ पर निकाल दिया। सिंपली हमें वेग पूछा था पाँच सेकंड में तो हमने वो बता दिया, आसान सा क्वेश्चन था। चलिए भाई अगले क्वेश्चन की तरफ आते हैं और यहाँ से अब हमारे क्या स्टार्ट हो रहे हैं, लघु उत्तरीय होता है कंप्लीट और अब हम दीर्घ उत्तरीय प्रश्न करना करेंगे शुरू। सो क्वेश्चन हमसे कह रहा है कि एक वस्तु के वेग में समान और असमान दर से परिवर्तन के लिए आपको औसत वेग को यहाँ पर बताना होगा, लेकिन ध्यान से सुनेंगे, यहाँ पर समान और असमान दोनों ही दर की बात चल रही है। किसकी बात चल रही है, समान और असमान दोनों ही दर में परिवर्तन के लिए एवरेज वेलोसिटी को यहाँ पर व्यक्त कीजिए। तो ध्यान से सुनिए, अगर मैं बात करती हूँ कि यदि वस्तु के वेग में परिवर्तन असमान दर से होता है तो फिर एवरेज वेलोसिटी क्या होगी, तो ध्यान से सुनिएगा, अगर वस्तु के वेग में परिवर्तन असमान दर से होता है तो हम यहाँ पर औसत वेग की अगर बात करते हैं, सो औसत वेग क्या होता है, तो भैया औसत वेग के लिए हम क्या करेंगे, कुल विस्थापन क्या हो जाएगा ये कुल विस्थापन जिसको हम भाग दे देंगे, यानी कि डिवाइड कर देंगे भैया किससे, कुल समय से। क्या बोला जा रहा है, जिसे हमें भाग देना है, डिवाइड करना है कुल समय से। तो हमने देखा कि यदि वस्तु के वेग में परिवर्तन असमान दर से होता है तो वस्तु का औसत वेग कुल विस्थापन तथा कुल समय के अनुपात के तुल्य होता है, जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे होंगे। इसी के साथ यदि वस्तु के वेग में परिवर्तन समान दर से होता है, अब बोल रहे हैं कि भैया अगर ये समान दर से होगा फिर क्या करेंगे, तो औसत वेग दिए गए समय अंतराल में प्रारंभिक वेग और अंतिम वेग का माध्य होता है, जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे होंगे। फिर हमारी एवरेज वेलोसिटी क्या होगी, प्रारंभिक वेग में से हम अंतिम वेग को जोड़ देंगे और डिवाइड कर देंगे दो से। तो दोनों की कंडीशन ये रही आपके सामने। क्वेश्चन नंबर 16 जो मैम ने आपको बता दिया है, यह एक दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है बेटा, ध्यान दीजिएगा, ध्यान रखिएगा कि यह एक दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है जहां पर हमें बड़े-बड़े आंसर्स लिखने होते हैं। चलिए भाई, सो हो गया हमारा डन। ये रहा क्वेश्चन नंबर 17। भैया दूरी और विस्थापन में हमें यहाँ क्या बताना है, अंतर। ध्यान से सुनिएगा बेटा कि डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट में क्या डिफरेंस होता है ये हमें बताना है। तो पहले तो मैं आप सभी को बताना चाहती हूँ कि दूरी और विस्थापन दोनों ही एक बिल्कुल भी नहीं होते हैं, दोनों ही अलग-अलग चीजें होती हैं। हाँ, विस्थापन भी दूरी है लेकिन ये न्यूनतम दूरी होती है, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होती है, दोनों एग्जैक्टली एक एक होंगे तो ऐसा नहीं है। चलिए तो एक काम करते हैं, मैं एक इसकी हेल्प लेती हूँ चार्ट की, मतलब मैंने ये बनाया हुआ है, इसके माध्यम से हम दूरी और विस्थापन में अंतर करेंगे। ओके, सो ध्यान से सुनिएगा, वस्तु द्वारा तय किए गए पथ के कुल मार्ग को ही हम क्या कहते हैं, सो वस्तु द्वारा तय किए गए कुल पथ की या पथ की कुल लंबाई को ही हम क्या बोलते हैं बेटा, दूरी यानी कि डिस्टेंस। किसी वस्तु के द्वारा तय की गई कुल पथ या कुल मार्ग की लंबाई ही दूरी कहलाती है। फिर मैम डिस्प्लेसमेंट यानी विस्थापन किसे कहते हैं, तो ये प्रारंभिक स्थिति और अंतिम स्थिति के मध्य की न्यूनतम दूरी होती है, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होती है। और अभी इसे हमने थोड़ी देर पहले ही बेटा जाना है। सो हमने जान लिया कि भैया दूरी क्या होती है और हमने जान लिया कि भाई विस्थापन क्या होता है। नाउ नेक्स्ट आते हैं, दूरी कौन सी राशि है बेटा, ये एक अदिश राशि होती है। कौन सी राशि होती है? अदिश राशि, क्योंकि दूरी के लिए हमें डायरेक्शन की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, हमें दिशा की जरूरत नहीं होती है, केवल और केवल क्या चाहिए होता है बेटा, परिमाण। और वही हम विस्थापन की बात करते हैं। सो ये एक सदिश राशि होती है। अब भी थोड़ी देर पहले हमने डिस्कस किया था, बोलो हाँ, यस मैम, आपने हमें बताया था कि हाँ जी विस्थापन सदिश राशि है, ये न्यूनतम दूरी है, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है जो हमें डायरेक्शन इसमें चाहिए ही चाहिए। नेक्स्ट आते हैं, ये दूरी का, तय दूरी का मान कभी भी भैया नेगेटिव नहीं हो सकता, हमेशा कैसा होता है, धनात्मक यानी कि पॉजिटिव। एक और चीज आप चाहो तो यहाँ मेंशन कर सकते हो कि दूरी कभी शून्य भी नहीं होती है। फॉर एग्जाम्पल, अच्छा दूरी की डेफिनेशन ये है, किसी वस्तु के द्वारा तय की गई कुल पथ या कुल मार्ग की लंबाई। अब मैं एक ही प्लेस पर खड़ी हूँ, ठीक है, और मैं कह रही हूँ कि मैंने जीरो किलोमीटर में चली, तो पहली बात तो मैं चली ही नहीं, तो ये दूरी कैसे हुई? जब मैं चली ही नहीं तो ये तो दूरी ही नहीं हुई। इसीलिए हमने देखा कि भैया दूरी का मान कभी भी ऋणात्मक नहीं होता है, ये नेगेटिव नहीं होती। मैं कभी ऐसा नहीं बोल सकती अरे मैं ना माइनस दो किलोमीटर चल के आई हूँ, ये क्या होता है भाई? तो हमने देखा ये हमेशा पॉजिटिव होगी, बट जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होती है, न्यूनतम दूरी है भैया, इसका मान धनात्मक, ऋणात्मक और क्या हो सकता है बेटा, शून्य भी हो सकता है, यानी जीरो भी हो सकता है। नेक्स्ट आते हैं, दो बिंदुओं के मध्य दूरी समान या भिन्न भिन्न हो सकती है। जी हाँ, बिल्कुल सही कहा है कि जो दो बिंदु होते हैं ना बेटा, उनके मध्य यानी कि उनके बीच जो दूरी है वो समान भी हो सकती है, भिन्न भी हो सकती है। इनका मान चयनित पथ पर निर्भर करता है। जी हाँ, सही कहा है। वहीं अगर विस्थापन की बात करें तो दो बिंदुओं के बीच विस्थापन का मान हमेशा कैसा होता है, इक्वल यानी कि समान ही होता है। क्लियर? तो ये थे कुछ पॉइंट जो हमने यहाँ पर देखे हैं और मैं आशा करती हूँ कि ये दोनों ही पॉइंट आपको अच्छे से क्लियर हो गए होंगे, आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। सो जल्दी से ले लीजिए इसका स्क्रीनशॉट, देन हम बढ़ते हैं आगे की तरफ और हम इसके आगे की कहानी को डिस्कस करेंगे। चलिए भाई आगे बढ़ें क्या हम, तो अब अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 17 होता है हमारा यहाँ पर डन यानी कि कंप्लीट, और ये रहा क्वेश्चन नंबर 18 आप सभी के सामने। निम्नलिखित स्थितियों में प्रत्येक का एक एग्जाम्पल दीजिए भैया, एक समान त्वरित गति का, एक समान मंदन के साथ गति का, एक समान वेग के साथ त्वरित गति का, एंड लास्ट है गति की दिशा त्वरण की दिशा के लंबवत हो, इसका हमें बताना है। तो ध्यान से सुनिएगा, चारों के उदा जो उत्तर है वो ये आपके सामने है। जैसे सबसे पहले हम बात करते हैं कि भाई एक समान त्वरित गति के वैसे तो बहुत से एग्जाम्पल हो सकते हैं, लेकिन हमसे अगर एग्जाम में मान लीजिए दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में इसके बारे में लिखने को आया तो मैंने एक प्यारा सा एग्जाम्पल इसके लिए लिया है कि किसी ऊंचाई से पृथ्वी के धरातल की ओर फेंकी गई अगर हम किसी वस्तु की गति के बारे में बात करें तो वो एक समान त्वरित गति का ही एक बेस्ट एग्जाम्पल हो जाएगा। ठीक है, क्या बोला मैंने कि एक समान त्वरित गति तो किसी ऊंचाई से पृथ्वी के धरातल की ओर फेंकी गई वस्तु की गति ही एक समान त्वरित गति का एग्जाम्पल है। सेकंड है एक समान मंदन के साथ गति, तो वस्तु को किसी वेग से ऊपर की ओर फेंकना है ना, वस्तु को अगर हम बोलें किसी वेग या वेलोसिटी से ऊपर की ओर फेंकना, ये क्या होता है? मंदन, रिटार्डेशन जिसे हम बोलते हैं, ठीक है। तो हमने देखा एक समान मंदन के साथ गति ये कहलाती है, जहां वस्तु को किसी वेग से ऊपर की ओर फेंका जाता है। एक समान वेग के साथ त्वरित गति, तो एक समान वृत्तीय गति इसका एग्जाम्पल हो जाएगा, जिसमें हम उपग्रही गति भी शामिल कर सकते हैं, ये भी इसका एग्जाम्पल होगा। एंड गति की दिशा त्वरण की दिशा के लंबवत, तो एक बंदूक से गोली क्षैतिजता छोड़ी जाती है और इसका त्वरण जो है वो नीचे की ओर लगता है। सो ये इसका बेस्ट एग्जाम्पल हो जाएगा जो मैंने आपको अभी बताया है। सो फाइनली हमारे यहाँ पर 18 क्वेश्चंस होते हैं बेटा फिनिश। वीडियो कैसी लग रही है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, लाइक करते चलिए, कहीं कोई डाउट हो तो बेझिझक आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। ओके, सो नाउ आते हैं हम अपने दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की तरफ दीर्घ उत्तरीय के, जो मैंने लिए हैं न्यूमेरिकल्स के। तो चलिए न्यूमेरिकल्स करते हैं हम सॉल्व। ये रहा आपके सामने क्वेश्चन। सबसे पहले बेटा आपको इसे बहुत अच्छे से रीड करना होगा, बिना रीड करे तो आप इसका आंसर नहीं दे सकते। सो, कोई काम, कार जो है वो विराम अवस्था से गति करना प्रारंभ करके, पहली बात तो वो किसमें है, विराम अवस्था, यानी कि भैया रेस्ट में, और विराम से गति आरंभ करके एक्स अक्ष के अनुदिश नियत त्वरण ए से 5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर से 8 सेकंड तक गमन करती है। हमें यहाँ पर एक्सेलरेशन भी दिया है और हमें टाइम भी दिया है 8 सेकेंड का। इसके पश्चात यदि कार नियत वेग से गति करती रहती है तो विराम से गति आरंभ करने के पश्चात 12 सेकंड में कितनी दूरी तय करेगी। आप कह रहे हैं कि इसके पश्चात यदि कार नियत वेग से गति करती ही रहती है तो फिर विराम से गति आरंभ करने के पश्चात 12 सेकंड में इसने टोटल कितनी डिस्टेंस ट्रैवल की है। तो पहले तो हमारे पास इनिशियल वेलोसिटी दी है जो कि है शून्य यानी कि जीरो। इसी के साथ हमें एक्सेलरेशन दिया है बेटा जो कि है 5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। क्या दिया है? सो इसी के साथ हमें एक्सेलरेशन दिया है जो कि 5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। टाइम हमें क्या दिया है बेटा, 8 सेकंड का यहाँ पर समय दिया है। और क्या दिया है, तो हमारे पास यहाँ पर वेलोसिटी, फाइनल वेलोसिटी तो हमें पता ही नहीं है। और हमें क्या दिया है भैया यहाँ पर, है ना, टाइम हमें यहाँ पर अगर बात करें विराम से गति आरंभ करने के पश्चात 12 सेकंड में, 12 सेकंड का अगर हमें यहाँ पर टाइम देखें तो भैया टाइम 2 है हमारे पास जो कि कितना है 12 सेकंड का। इसी के साथ साथ बेटा हम यहाँ पर 12 सेकंड के बाद की क्या निकालेंगे, दूरी। 12 सेकंड के बाद उसने या 12 सेकंड में उसने कितनी दूरी तय करी है हमें बताना है। तो इसके लिए बेटा मुझे आपको कुछ पहले तो बेसिक चीज़ें बतानी होगी, जहां पर हम सबसे पहले v फाइंड कर लेते हैं, अंतिम वेग निकाल लेते हैं। कैसे निकालेंगे तो आपको गति के समीकरण तो याद ही होंगे ना। मैंने आपको गति के तीन समीकरण पढ़ाए हैं, गति का पहला, दूसरा और तीसरा समीकरण। सारे नहीं लगाने, कोई एक लगाना है, जिसके लिए मैं यहाँ पर खींच रही हूँ लक्ष्मण रेखा, ठीक है। और मैंने क्या बोला है, क्या क्या क्या, तो हम लिखेंगे यहाँ पर गति के पहले समीकरण के अनुसार।
क्या बोला है? गति के पहले समीकरण के अनुसार, गति के पहले समीकरण के अनुसार। और भाई गति का पहला समीकरण हमसे क्या बोलता है? V is equals to U plus A T, ये बोलता है। हमें भी पता नहीं है, u हमारा जीरा जीरो है, है ना, एक्सेलरेशन हमारा कितना है भैया पाँच है, और टाइम कितना है तो वो है आठ। तो हमने देखा कि आठ पंजे चालीस, जीरो ऐड करेंगे तो वो चालीस ही रहेगा। सो हमारी अंतिम वेग जो है फाइनल वेलोसिटी हमने फाइंड कर ली है जो कि है चालीस मीटर पर सेकेंड। अब मेरी बात ध्यान से सुनेंगे, थोड़ा सा कहानी को समझेंगे। कोई कार विराम अवस्था से, मान लेते हैं भैया ये विराम अवस्था है जिससे उसने चलना शुरू किया और उसने विराम अवस्था से गति आरंभ करके एक्स अक्ष के अनुदिश किसी त्वरण पाँच मीटर पर सेकेंड स्क्वायर से आठ सेकंड तक गमन करती है। तो मान लेते हैं इसका ये बी पॉइंट है जहां इसने आठ सेकंड तक का क्या किया, गमन किया। जीरो से आठ सेकंड तक उसने गमन किया। और क्या बोल रहे हैं कि इसके पश्चात यदि कार नियत वेग से ही गति करती है, ठीक है ना, जो कि उसकी वेलोसिटी हमें पता चल गई है और वो नियत वेग क्या है चालीस मीटर पर सेकंड। तो विराम से गति आरंभ करने के पश्चात, अब फिर जब उसने गति आरंभ की तो उसके पश्चात हमने देखा कि भैया बारह सेकंड में उसने कितनी दूरी तय करी। बेसिकली यहाँ हमें ये बताना है कि उसने कितनी दूरी तय करी। तो ध्यान से सुनिएगा, है ना, पहले तो हमें कुछ चीजें यहाँ पर जाननी होगी, है ना। बारह सेकंड में ध्यान से सुनना, आरंभ करने के पश्चात बारह सेकंड पूछ रहे हैं। तो पहले तो मुझे यहाँ पर अगेन, है ना, ऐसी लाइंस जो है वो ड्रॉ करनी होगी। और एक चीज़ करते हैं, इसको थोड़ा सीक्वेंस में लेकर आते हैं, जिसके लिए मैं इसे यहाँ पर जो है शिफ्ट कर देती हूँ, ठीक है। अब हमारे पास क्या मिल जाएगी बेटा, जगह मिल जाएगी। अब मैंने इसको यहाँ पर ऐसे ड्रॉ कर लिया। नाउ नेक्स्ट आते हैं गति के दूसरे समीकरण के पहले हमें पहले इसकी डिस्टेंस फाइंड करनी होगी, तब तो जाके मैं यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस आपको बता पाऊंगी। तो ध्यान से सुनेंगे, इसकी डिस्टेंस क्या है। सो, इसकी जो डिस्टेंस है उसके लिए हमें क्या करना होगा, सो, फॉर्मूला होता है जैसे चाल बराबर क्या होता है या वेग बराबर क्या होता है, तो सुनो वेग बराबर होता है विस्थापन बटा समय, यही होता है ना, विस्थापन बटा समय। भैया हमें यहाँ पर क्या निकालना है, सो हमें यहाँ विस्थापन ही तो निकालना है इतना यहाँ तक का। तो हम कैसे निकालेंगे, पहली बात तो हमारे पास हम यहाँ करेंगे वेग गुणा समय, है ना, वेग गुणा समय, और यहाँ पर क्या निकल जाएगा हमारा विस्थापन। जगह नहीं है बेटा, थोड़ा सा समझ जाएंगे, है ना। अब बात यह है कि मैम हमारी वेलोसिटी कितनी है, वेग कितनी है, तो वो हमारे पास दिया है भैया चालीस। टाइम कितना दिया है, तो इनके बीच का ही टाइम हम लेकर चलेंगे जो कि है कितना, चार।
दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे, सो विस्थापन कितना आ गया, 160 मीटर आ गया। तो ये हमने जान लिया कि इनके बीच का विस्थापन ये कितना है, 160 मीटर। हमसे लेकिन स्टार्टिंग से एंड तक का पूछा है, तो चलो वो फाइंड करते हैं, जिसके लिए मैं यहाँ पर क्या लगाऊंगी, गति का दूसरा समीकरण। क्या लगेगा यहाँ पर, गति का दूसरा समीकरण। और भैया गति का दूसरा समीकरण हमसे क्या कहता है, सो वो हमसे ये कहता है कि s is equals to U T plus half A T square. Clear? S is equals to U T plus half A T square. U कितना है बेटा हमारा, जीरो था। टाइम कितना है हमारा, सो वो है आठ प्लस वन बाई टू। एक्सेलरेशन कितना है बेटा, फाइव, और ये एट का स्क्वायर यानी ये डबल आठ कर देती हूँ, तो भैया ये तो घूम फिर के ज़ीरो ही होना है मल्टीप्लाई करने के बाद। ये चार बार में जाएगा, पाँच चौको बीस और बीस अट्ठे कितना हो जाएगा, सो वो होगा एक सौ साठ, है ना, आठ दूनी सोलह, ठीक है, वन सिक्सटी यानी ये एस हमारा कितना निकल कर आएगा, वन सिक्सटी। नाउ हमसे कहाँ से कहाँ तक पूछा है, सो जीरो से लेकर, अच्छा इसे सी पॉइंट नाम दे दिया है मैंने, तो जीरो से लेकर अब हमें ए से लेकर सी तक की कहानी बतानी है, तो कुछ नहीं करेंगे, हमें यहाँ पर क्या बतानी है, कुल दूरी बतानी है। तो सुनो कैसे निकालेंगे हम, हम ए बी को भी प्लस कर देते हैं और हम बी सी को भी प्लस कर देते हैं। सो 160 इसका, और यहाँ पर ये निकल कर आया था 160 इसका। नाउ टोटल कर देंगे तो ये छः और छः बारह के दो, और ये हमारी जो पावर है वो वन छोड़ जाएगी, एक और एक दो और तीन, यानी थ्री ट्वेंटी मीटर इसका करेक्ट आंसर होगा भाई। कितना होगा, 320 मीटर इसका करेक्ट आंसर होगा। 160 160 दोनों को ही हम यहाँ पर क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे, ठीक है। चले, तो ये होती है यहाँ पर कहानी फिनिश, ये वाला क्वेश्चन फिनिश। आज का लास्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, ये भी एक न्यूमेरिकल है छोटू सा, सुनो सुनो बहुत ध्यान से सुनो। इस न्यूमेरिकल को हम सॉल्व करते हैं। कोई मोटरसाइकिल सवार ए से बी तक 30 किलोमीटर पर आवर की एक समान चाल से जाता है और 20 किलोमीटर पर आवर की चाल से वापस लौटता है, तो औसत चाल यहाँ पर ज्ञात करने को बोल रहे हैं। सिंपली कह रहे भैया कोई मोटरसाइकिल सवार जो है वो ए से बी तक 30 किलोमीटर पर आवर की एक समान चाल से जाता है और रिटर्न, तो ये ए से बी तक जब गया, सुनो सुनो सुनो, ये है ए पॉइंट और ये है बेटा बी पॉइंट, और जब ये ए से बी तक गया सो इसने 30 किलोमीटर पर आवर की चाल से ऐसे गया, और फिर जब रिटर्न आया ये गया ऐसे, और जब रिटर्न आया सो 20 किलोमीटर पर आवर की चाल से आया। अब हमने क्या देखा कि औसत चाल बता दो भैया, सुनो औसत चाल का फॉर्मूला क्या होता है, तो इसका फॉर्मूला होता है औसत चाल का टू एक्स वाई अपॉन में एक्स प्लस वाई से हम इसे यहाँ पर निकाल सकते हैं। तो हमने देखा एक चीज और, जैसे अगर मैं बोलूं एक्स किलोमीटर पर आवर के लिए इसकी जो चाल थी वो कितनी थी, मान लेते हैं कि ये है और ये थर्टी किलोमीटर पर आवर है, वहीं वाई किलोमीटर पर आवर के लिए ये कितनी थी, सो वो ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर थी। यानी ये x की हो गई और ये y की हो गई, हम ऐसा बोल सकते हैं बिल्कुल। तो अब एक काम करते हैं, सबको उसकी जगह पर पुट कर देते हैं। जैसे औसत चाल का फॉर्मूला क्या होता है, two x y, so two multiply x कितना है हमारा, सो भैया वो है थर्टी, और y कितना है हमारा, सो वो है ट्वेंटी। हम इसे x और y डायरेक्ट भी बोल सकते हैं कि भैया x से गया y से आया, ऐसा भी समझ सकते हैं। और अपॉन में क्या कर देंगे, थर्टी प्लस बेटा क्या कर देंगे, ट्वेंटी। अब हमसे क्या बोल रहे हैं, चलो सॉल्व करो, तो twenty thirty twenty divided by fifty, पाँच से एक जीरो उड़ा दो, फाइव फोर ये होगा, तीन दूनी छः, छः चौको क्या हो जाएगा भैया चौबीस, यानी कि भैया ट्वेंटी फोर किलोमीटर पर आवर इसकी क्या निकल कर आएगी, औसत चाल निकल कर आएगी। दैट्स इट, यही बस हमें पढ़ना था, यही बस हमें जानना था, जो मैंने आपको बता दिया है। आई होप और मैं आशा करती हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा जितना भी मैंने आपको आज के इस प्यारे से सेशन में, प्यारी सी वीडियो में पढ़ाया है। तो सुनो, आपको भैया सबसे पहले तो अभी मुझे कमेंट करके बताना है ऑल क्लियर, कहीं पर भी डाउट हो तो पूछ लेना। इसी के साथ साथ वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दो, शेयर नहीं किया है तो भैया इसे शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ। And very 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 important, हमारे प्यारे से चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp, ये है मैग्नेट ब्रेन्स के कुछ अदर प्लेटफॉर्म्स। और ई बुक और ई नोट्स, ई नोट्स और ई बुक की लिंक आपको नीचे मिलेगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। बेटा वाईटी पर भी आप हमारी क्लासेस ले सकते हैं, लाइव प्लस रिकॉर्डेड एप्लीकेशन के थ्रू भी आप हमसे जुड़ सकते हैं, और यस वेबसाइट के थ्रू भी आप हमसे जुड़ के हमारे जो सेशन से यहाँ अटेंड कर सकते हैं। खूब पढ़ाई करें ताकि आपके फोटोज़ भी हम यहाँ पर प्राउडली लगा के कह सकें कि ये हैं हमारे मैग्नेट ब्रेन्स के प्यारे प्यारे से बच्चे। और भाई इंग्लिश हिंदी मीडियम के कुछ टॉप कोर्सेज ये रहे आपके सामने, जैसे cbse board, Delhi board, bihar board, UP board, mp board, Rajasthan board, Vedic maths crash course and spoken English. तो आज के लिए इतने ही, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। प्यारे प्यारे से कमेंट्स करना नहीं भूलिएगा और कोई डाउट हो तो पूछ लीजिएगा। Tata, bye bye.